जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 4.2 का क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसमें हमसे पूछा गया है उत्पादित वस्तु की संख्या और प्रत्येक वस्तु की उत्पादन कीमत। संख्या और कीमत हमें निकालनी है वस्तु की, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। माना निश्चित दिन, अब देखो हमें निश्चित दिन दिया नहीं गया कि भाई सोमवार है, मंगलवार है, कौन सा दिन है, ठीक है। तो हम कोई भी निश्चित दिन यहाँ लिख लेते हैं। माना निश्चित दिन उत्पादन संख्या है एक्स और प्रत्येक वस्तु की उत्पादन कीमत है टू एक्स प्लस थ्री। अब ये कैसे आया, ये हमें क्वेश्चन दिया गया है। क्वेश्चन में दिया गया है कि उस दिन जो हमारा उत्पादन हुआ वो जो एक निश्चित दिन था उसके दुगने से तीन ज़्यादा कीमत मिली, ठीक है। जो एक दिन निश्चित संख्या थी वस्तु के बनने की, उसकी कीमत हमें मिली दुगने से तीन ज़्यादा। तो दुगने से मतलब टू एक्स है ना, टू एक्स इसके दुगने से, एक्स के दुगने से, एक्स के दुगने से तीन ज़्यादा, तो ज़्यादा है तो प्लस और दुगना है तो टू एक्स, ठीक है। तो कुल उत्पादन खर्च हो गया, इन दोनों को हम कर देंगे गुणा। तो ये गुणा कर दिया एक्स से टू एक्स प्लस तीन को, तो दो एकम दो एक्स का वर्ग, तीन एकम तीन एक्स। अब हमें कुल उत्पादन खर्च क्वेश्चन में दिया गया है नब्बे रुपये, ठीक है। तो नब्बे हम यहाँ लिख देंगे, ओके। अब हमें ये एक द्विघात समीकरण बनाना है, तो नब्बे का पहले करेंगे पक्षांतरण, तो नब्बे प्लस का है, इस तरफ आएगा तो माइनस नब्बे बराबर ज़ीरो। अब ये द्विघात समीकरण रेडी हो गया है। अब इसके हम करेंगे अवयव। अवयव करने के लिए क्या करते हैं, आगे वाले नंबर और पीछे वाले नंबर की गुणा, तो नब्बे और दो की गुणा कितना हो गया एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी का लेंगे एलसीएम, तो ये देखो दो से किया नब्बे आया, दो से किया पैंतालीस आया, तीन से किया पंद्रह आया, पाँच से किया तो तीन आया और तीन से किया तो एक आया, ठीक है। तो ये हो गए हमारे एलसीएम। अब हमें तीन के इस बीच वाले नंबर के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि प्लस या माइनस करने पर तो तीन आए और गुणा करने पर एक सौ अस्सी आए। दो नंबर ऐसे ढूंढने हैं और दोनों एक जैसे होने चाहिए। प्लस माइनस करने पर तीन आए और गुणा करने पर एक सौ अस्सी आए। तो हम एलसीएम पे चलते हैं, एलसीएम से ही हमारा आंसर आएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ लिखा है पंद्रह और बारह, देखो पंद्रह तीन पंजे पंद्रह, ठीक है, दो दूनी चार और चार तिया बारह, पाँच तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह और पंद्रह। देखो कैसे हुए बारह और पंद्रह, पंद्रह में से बारह को माइनस किया तो हमें मिला तीन, है ना, और पंद्रह से बारह को यदि हम गुणा करते हैं तो हमें मिलता है एक सौ अस्सी। तो इस तरह से हमारे अवयव हो गए बारह और पंद्रह, ठीक है। हमेशा आपको ध्यान रखना है कि बारह और पंद्रह में कौन सा नंबर बड़ा है, पंद्रह। तो पहले यहाँ पंद्रह लिखेंगे और जो ये निशान है यहाँ के नंबर का, एक्स के सहगुणक का, वही निशान यहाँ होना चाहिए, ओके, तभी आपका सम ठीक होगा।
अब इन दोनों में से कॉमन लेंगे एक्स, तो यहाँ बचेगा टू एक्स प्लस पंद्रह। जो यहाँ है सेम वही नंबर यहाँ आने चाहिए, टू एक्स प्लस पंद्रह। इन दोनों में से कॉमन लिया माइनस छः, तो हमें मिला टू एक्स प्लस पंद्रह। ओके, एक ब्रैकेट में एक्स माइनस छः, एक ब्रैकेट में टू एक्स प्लस पंद्रह। अब दोनों का निकालेंगे शून्य, तो एक्स माइनस छः बराबर ज़ीरो और टू एक्स प्लस पंद्रह बराबर ज़ीरो। ठीक है, छः का पक्षांतरण तो छः हो गया, यहाँ टू एक्स प्लस पंद्रह का पक्षांतरण तो माइनस पंद्रह, निशान बदल जाते हैं। यहाँ टू एक्स गुणा हो रहा है तो यहाँ आएगा पक्षांतरण होकर तो ये भाग हो जाएगा। अब यहाँ पे ये माइनस का है तो हमारी जो संख्या है वो माइनस में नहीं हो सकती, तो हम लेंगे एक्स बराबर छः। तो एक्स बराबर छः, एक्स बराबर क्या माना था हमने, माना निश्चित दिन उत्पादन संख्या एक्स। ठीक है, तो एक दिन में कितना उत्पादन हुआ, छः वस्तुओं का। ठीक है, और उसके बाद क्या बोल रहे थे ये कि प्रत्येक वस्तु की उत्पादन कीमत हमको निकालनी है, तो क्या करेंगे, टू एक्स प्लस थ्री, तो एक्स की जगह छः रख देंगे, छः दूनी बारह प्लस तीन कितना हो गया, पंद्रह रुपये। तो कीमत आ गई पंद्रह रुपये और संख्या हो गई छः। ठीक है, तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।